है क्योंकि राष्ट्रीय थे तो सारी जाति समाज के लोग, सभी धर्मों के लोग उसमें होने चाहिए। केवल हिंदुओं का संगठन बनाना और उसको राष्ट्रीय कहना, ये उनकी उस समय की राजनीति से चीज़ें शुरू होती है। और बीच बीच में वो कहते रहते हैं कि सारा देश के जो लोग हैं वो सब हिंदू ही हैं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शारिफ खान। आज मैं आपको एक ऐसी वीडियो दिखाने वाला हूं जिसमें एक व्यक्ति पांच साल तक RSS में जिसने काम किया, RSS की विचारधारा को समझा, देखा, परखा और अपने साथ हुए भेदभाव को लेकर RSS छोड़कर आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, ये दलित समाज के व्यक्ति हैं, एससी समाज के व्यक्ति हैं। इनसे जब ये RSS में भर्ती नहीं हुए थे, ये खुद बताएंगे अपने मुंह से। मैं दो बातें इनके बारे में मोटी मोटी आपको बता रहा हूँ, उसके बाद ये खुद बताएंगे आपको। जब ये RSS में भर्ती हुए तो इन्हें बताया गया कि आप सनातन धर्म के हो, आप हिंदू धर्म के हो। हिंदू धर्म के अंदर सारे जितनी भी जातियां हैं एक समान है और बड़ी अच्छी अच्छी बातें इनसे कही गई। तो इनके मन में भी ये विचार आया कि यार RSS तो बड़ी अच्छी चीज़ है, सारी जात पात को ख़त्म करके सबको एक प्लेटफॉर्म पर लाने की कोशिश कर रहा है। तो ये RSS में भर्ती हो गए। अब साल दर साल, साल साल दर साल, लगातार एक साल दो साल, लगातार पाँच साल तक जब इन्होंने RSS के अंदर सारी चीज़ें सीख ली, जब इन्हें पता चला कि अरे RSS तो वाकई बहुत ख़तरनाक संगठन है और ये जिस तरह से लोगों का ब्रेन वॉश कर रहा है उस तरह से तो देश के लिए भी खतरा हो सकता है और लोगों के लिए किसी एक धर्म के बारे में इतनी नफरत भर रहा है उनके मन में कि मतलब अजीब लगा इन्हें। तब भी ये RSS में काम करते रहे, ये सब कुछ जानते हुए भी। लेकिन एक दिन जब इनके ऊपर, इनकी दलित जाति से आते हैं, ये दलित समाज से आते हैं, तो जब इनको ये रियलाइज हुआ कि दलित समाज से होने के नाते मेरे साथ कितनी नाइंसाफ़ी की गई और मेरी कितनी बेइज्जती की, मुझे कितना नीचा दिखाने की कोशिश की, तब इन्होंने RSS का साथ छोड़ा। चलिए भाई से बात करते हैं कि किस तरह से इनके हाथ का खाना खाने से ब्राह्मण समाज के लोगों ने मना किया। उसके बाद इन्हें इनकी नज़रों के सामने जो पर्दा लगा हुआ था वो हट जाता है, इनकी समझ में आ जाता है कि हाथी के दांत दिखाने के और होते हैं, खाने के और होते हैं। और लगातार ये इस्लाम धर्म को ही नहीं बल्कि हिंदू समाज के अंदर भी जो नीची जाति के लोग हैं जिन्हें माना जाता है, एस सी एस टी जिन्हें कहते हैं ये लोग, उन लोगों की बेइज्जती करने का ये काम करते हैं, उनके हाथ का खाना तक नहीं खाते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं, उसके बाद आप और हम डिस्कस करेंगे।
वो खुद ही राष्ट्रीय घोषित कर दिया उन्होंने, और पता नहीं राष्ट्रीय क्यों है, क्योंकि राष्ट्रीय थे तो सारी जाति समाज के लोग, सभी धर्मों के लोग उसमें होने चाहिए। केवल हिंदुओं का संगठन बनाना और उसको राष्ट्रीय कहना, ये उनकी उस समय की राजनीति से चीज़ें शुरू होती है और बीच बीच में वो कहते रहते हैं कि सारा देश के जो लोग हैं वो सब हिंदू ही हैं। 136 करोड़ हिंदू की बात अभी भी उन्होंने कही भागवत जी ने। अब वो 136 करोड़ हिंदुओं में हमारे राजस्थान में एक साथी आपने फिरोज खान का नाम सुना होगा, बीएचयू में जो पढ़ा रहे थे। फिरोज खान का परिवार तीन पीढ़ियों से मोहम्मदी हिंदू है। मैं मोहम्मदी सब हिंदू इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि वो कहते हैं कि मुसलमान जो हैं वो भी उनकी 136 करोड़ में हिंदू हैं और वो मोहम्मदी हिंदू हैं, और वो जो परिवार है वो तीन पीढ़ियों से कृष्ण के भजन गा रहा है। ऐसे मोहम्मदी हिंदू का संस्कृत पढ़ाना आपको बर्दाश्त नहीं हुआ तो आप कैसे राष्ट्रीय हैं और क्या राष्ट्रभक्त हैं और कौन सा राष्ट्र बनाएंगे, ये सवाल हमको जरूर पूछना चाहिए। आपने जो कहा वो कौन सा लम्हा था, उस लम्हे के आने में कई सारी चीजें हैं। मैं तो प्रचारक बनना चाहता था, लेकिन मुझे कहा गया है कि हमें प्रचारक चाहिए, विचारक नहीं चाहिए। <laughs> तो, तो इसलिए मैं गलती से इधर आपके बीच में हूं, नहीं तो हो सकता है कि अभी आपके खिलाफ मैं भी पता नहीं क्या क्या लिख रहा होता, कुछ कह रहा होता। लेकिन उससे भी ज्यादा बड़ी चीजें जो हुई और उसको मैंने तफसील से अपनी किताब में लिखा है। बाहर किताब भी है, आप उसको विज्ञापन नहीं समझे, लेकिन आप ले सकते हैं वहां से। लेकिन मैं जब अयोध्या वाली कार सेवा में गया और लौट के आया, फिर मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे में मंदिर सौंपो या गद्दी छोड़ो एक बड़ा अभियान चलाया गया। और मैं जिस जिले से आता हूं, भीलवाड़ा से, वहां पर भी एक बड़ी रैली हमने निकाली और उस रैली का समय और नमाज का समय एक था और उस रैली को गुजरना था एक मस्जिद के नीचे से होकर के। और उस समय बीजेपी की गवर्नमेंट थी राजस्थान में और प्रशासन ने कहा कि नमाज के जो नमाजी निकल जाए उसके बाद रैली को ले जाना चाहिए। तो हमने कहा हमारी गवर्नमेंट है और गुलमंडी जहां ये है, मैं गुलमंडी क्या पाकिस्तान में है जो हम वहां से नहीं निकल सकते हैं, हम निकलेंगे और उसी समय में निकलेंगे। तो इस बात को लेकर के जब आपस में रसाकसी हुई, किसी ने पीछे से पत्थर फेंके, गोली चल गई और गोली में दो लोग मारे गए। दो ऐसे लोग मारे गए जिनका उस आंदोलन से कोई लेन देना नहीं था, उस दिन के प्रदर्शन से भी कोई लेन देना नहीं था। एक व्यक्ति सामान खरीदने आया गांव से और वो गोली का शिकार हो गया। दूसरा दिन में काम करता था, रात में काम करता है, दिन में सोता रहता है। उसने बाहर कुछ आवाज सुनी, बाहर निकला और ऐसा निकला ही आधा और गोली लग गई, वो मर गया। लेकिन संयोग से दोनों हिंदू थे, हिंदू थे इसलिए शहीद हो गए, मुसलमान होते तो ढेर हो जाते वो। तो फिर उनका एक अस्थि कलश निकाला गया, अस्थि कलश हमारे गांव में भी आया। सारे जो अस्थि कलश के साथ लोग थे उनका भोजन मेरे घर में बनाया गया और उस भोजन को, मेरे पिता तो बहुत एंटी RSS व्यक्ति हैं, उन्होंने कभी मेरा RSS में जाना पसंद नहीं किया, लेकिन मैं, मेरे को लगता था कि ये कांग्रेसी हैं और ये देशद्रोही हैं इसलिए ये मेरे को जाने से रोकते हैं। तो जब मैंने उनको कहा कि भाई यहाँ खाना खाएँगे, उन्होंने कहा कभी नहीं खाएँगे, मुझे पता है। मैंने कहा आप जानते ही नहीं हमारे संघ के बारे में, हमारे यहाँ तो बिल्कुल नहीं चलता है ऐसा जातिवादी, हम सबके यहाँ खाते हैं, सबके यहाँ जाते हैं। उन्होंने कहा बहुत बढ़िया, मुझे भी खुशी होगी, बनाओ। तो खाना बनाया गया और ये अस्थि कलश यात्रा गांव में आई, भाषण वासन हुए, नौ साढ़े नौ बजे रात तक कार्यक्रम चला। फिर हमने कहा कि भोजन ग्रहण कीजिए। तो उनमें से एक सेवा भारती के जो जिलाध्यक्ष थे नंदलाल, वो मुझे एक तरफ ले गए और मुझे कहा कि बंधु आप तो समझते हैं कि अभी अपना हिंदू समाज इतना समरस नहीं हुआ है, तो हम तो खा लेंगे आपके यहाँ, हम तो कभी भी खा सकते हैं, आपके साथ एक थाली में खा सकते हैं, लेकिन ये जो साधु संत आए हैं इनको थोड़ा संकट रहेगा, तो आप ऐसा कीजिए कि पैक करके दे दीजिए खाने को। तो मेरे लिए बहुत शॉकिंग था, क्योंकि मैं तो अयोध्या में मरने के लिए चला गया, लेकिन वो मेरे घर में खाना खाने के लिए भी तैयार नहीं थे। लेकिन मेरी स्थिति आप समझ सकते हैं, मेरे पिताजी ने पहले ही कह दिया था कि ये नहीं खाएंगे, और मैंने दावा किया कि मैं पाँच साल से काम करता हूँ और वो खाएंगे ही खाएंगे। तो मुझे लगा कि ये ठीक है कि ये बांध के भी ले जा रहे हैं। तो जब बांधना शुरू हुआ तो मेरे पिताजी ने पूछा क्यों नहीं खा रहे, तो उन्होंने नहीं जवाब दिया, लेकिन मैंने ही अपने से जवाब दिया कि अगले गांव में एक और कार्यक्रम करना है और समय नहीं है इसलिए नहीं खाएंगे। लेकिन वो ले गए खाना, खाया नहीं उन्होंने। वहाँ एक वैद्य राम स्वरूप शर्मा के घर में उन्होंने रात दस बजे पहुंच करके खाना बनवाया। मेरे यहाँ से जो खाना गया उसको वो चौराहे पर सड़क पे फेंक के चले गए। और दूसरे दिन इस घटना के बारे में उस यात्रा में जो मेरा एक क्लास फेलो था उसने आकर के मुझे बताया। मुझे फिर भी विश्वास नहीं हुआ। तब हम दोनों मित्र जाकर के वहाँ उस जगह को देखा जहाँ खाना फेंका गया था, और जब ये यकीन हो गया कि वास्तव में फेंका गया, तो यात्रा जहाँ पहुंची वहाँ पहुंचे हम लोग। और मैंने ये सवाल पूछा कि आपने पहली बात तो मेरे यहाँ खाया नहीं, पैक करके ले गए, और पैक करके ले जाने के बाद आपने फेंक दिया। तो उन्होंने कहा कि आप बहुत छोटी सी बात को बड़ी बना रहे हैं, खाना फेंका नहीं गया था, जीप में पीछे बैठे हुए साथियों के हाथ में था, गाड़ी टर्न पे मुड़ी, हाथ से छूट गया खाना, अब गिरा हुआ खाना खाएंगे क्या हम लोग? तो इतने गिरे हुए नहीं थे या थे, अब आप समझ सकते हैं। लेकिन वो खाना जिस दिन गिरा या खाना जिस दिन उन्होंने फेंका, उस दिन उन्होंने मुझे भी फेंक दिया, और उसके बाद मैं आप लोगों के साथ।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो देखकर आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। bajrangdal, RSS, विश्व हिंदू परिषद, इस तरह के जो संगठन देश के अंदर चल रहे हैं ना, इन संगठनों को बैन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। पीएफआई को बंद कर दिया गया है, उसके साथ साथ कई बार RSS RSS पर भी कई बार बैन लग चुका है। बिहार के जो मुख्यमंत्री थे उस समय लालू प्रसाद यादव, उन्होंने ये कहा था कि मैं बिहार के अंदर किसी भी नफरती दल को आने नहीं दूंगा, जैसे कि bajrangdal, RSS, विश्व हिंदू परिषद, हिंदू वाहिनी सेना और बहुत सारे संगठन ये चलते हैं जो लगातार किन्हीं दो धर्मों में लोगों को बांटने का काम करें, जो ऊंच जाति के नाम पर ऊंच नीच दिखाने की कोशिश करें, जो दलित समाज के लोगों को भड़काने का काम करें, ऐसे दलों को बिहार की धरती पर मैं आने नहीं दूंगा। उसी लालू प्रसाद यादव के बेटे की सरकार है तेजस्वी यादव की इस समय बिहार के अंदर। वहीं पर धीरेन्द्र शास्त्री जाते हैं और अंधविश्वास फैलाने का काम करते हैं। एक वीडियो के अंदर हमने भी दिखाया था, बहुत सारे चैनल ने दिखाया था कि धीरेन्द्र शास्त्री के पैरों को छूने के लिए जब एक दलित समाज का व्यक्ति आगे बढ़ता है तो किस तरह से वो अपने पैर ऊपर कर लेता है और कहता है कि नहीं नहीं, छूना नहीं है, हम अछूत हैं, मतलब तुम्हारे हाथ लगने से हम अप, जो हमारा जो पवित्रता है वो चली जाएगी। तो ऐसे समाज के लोगों को आप धर्म गुरु कहते हैं, ऐसे लोगों को आप ये मानते हैं कि ये हिंदू धर्म की रक्षा करेंगे। अगर आज भी आपकी आंखें नहीं खुली तो फिर आपकी आंखें खुलना बहुत मुश्किल है। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। इंशाल्लाह फिर मिलूंगा इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ। तब तक दुआओं में याद रखना। खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।